Hey guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ पनीर की रेसिपी। पनीर की सब्जी बनाने का तरीका सबका अलग-अलग होता है। आज हम पनीर को बहुत इजी तरीके से बनाने वाले हैं। तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे 200 ग्राम पनीर को थोड़े बड़े-बड़े क्यूब्स में काट के रखे हुए हैं। आप इसे जिस भी शेप में काटना चाहें काट सकते हैं। तो चलिए पनीर तो कट हो चुका है, अब इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस में दो बड़ा चम्मच तेल डाल के रखा हुआ था। तेल के अच्छे से गर्म होते ही हमने यहाँ पे दो तेज पत्ता डाल दिया है। आधा चम्मच हमने यहाँ पे जीरा डाल दिया है। जीरा के तड़कते ही हम यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच के करीबन हींग, और हींग डालने के जस्ट बाद हम यहाँ पे डालेंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पे तीन प्याज को बारीक चॉप करके डाल दिया है। प्याज डालने के बाद हमें क्या करना है, बस चम्मच चलाना है और इसे हमें ढाई से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे ढककर पका लेना है। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन मिनट के बाद हमारे जो प्याज है ना काफी अच्छे से भुन चुके हैं। इसमें काफी अच्छे से सुनहरा कलर आ चुका है। देखिए अब हमने यहाँ पे चम्मच चला दिया है। चम्मच चलाने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे टमाटर की प्यूरी। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े टमाटर को पीस कर उसकी प्यूरी बना के तैयार कर ली थी। तो यहाँ पे हमने टमाटर की प्यूरी डालने के बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच से कम मैंने यहाँ पे मिर्च का पाउडर डाला है। एक चम्मच मैं यहाँ पे डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। साथ ही साथ यहाँ पे हम डालेंगे दो छोटे चम्मच के करीबन कसूरी मेथी। तो हमने कसूरी मेथी डाल दिया है। अब सारी चीजों को, सारे सूखे मसालों को हम अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद क्या करना है, इसे हमें ढककर 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेना है, जिससे सारे मसाले अच्छे से पक जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे मसाले काफी अच्छे से पक चुके हैं। इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, पहले तो हमें इसमें अच्छे से चम्मच चला लेनी है। तो चलिए यहाँ पे हमने चम्मच चला लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे ऐड करना है हमें पानी। अगर आपको सब्जी में ज़्यादा ग्रेवी पसंद है तो आप पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, या तो आपको कम ग्रेवी पसंद है तो आप पानी की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। तो पानी डालने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, या तो आप यहाँ पे चिकन मसाला भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने मसाले को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब पाँच मिनट के बाद इसमें अच्छे से एक उबाल आ चुका है, देख सकते हैं। ग्रेवी में एक उबाल आने के बाद हम सारे पनीर के क्यूब्स इसमें डालेंगे और बस इसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए, पनीर के क्यूब्स डालने के बाद हमने यहाँ पे इसे मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पे ढक्कन बंद करेंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट में हमने इसे हाई फ्लेम पे पका लिया है और यहाँ पे जो हमारी पनीर की ग्रेवी वाली सब्जी है ना, काफी अच्छे से बनके तैयार हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको लग रही है कि ग्रेवी यहाँ पे ज्यादा है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और पका सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से तो चावल के साथ खाने के लिए इस तरीके से ग्रेवी वाली पनीर की सब्जी परफेक्ट है। तो चलिए फिर हम यहाँ पे करेंगे गैस का फ्लेम बंद और इसे हम सर्व कर लेंगे। तो मेरी रेसिपी आप सभी को कैसी लगी, अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप इसे चावल के साथ ऐसे ही खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, आपको दाल की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इसे सर्व कर लिया है। एक बार आप इसे ज़रूर से बना के देखिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.